नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत। एक बार नए टॉपिक के साथ हम जुड़ रहे हैं। हम देख रहे थे सभी प्रतियोगी परीक्षाएं, उनके लिए सामान्य विज्ञान general science. दोस्तों टॉपिक वाइज क्वेश्चन के अंदर आज जो हमने टॉपिक लिया है वो लिया विटामिन। कोई सा भी एग्जाम हो जहां पर साइंस आती है वहां पर विटामिन का एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो विटामिन का जो एक क्वेश्चन आता है इसको अगर हमें तैयार करना है तो हमें तैयार करना है तो ये पचपन क्वेश्चन हमें देखने होंगे, क्योंकि विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में आए हुए या विगत परीक्षाओं में आए हुए पचपन क्वेश्चन मैंने यहां पर उठाए हैं और एक एक क्वेश्चन आपको देखते हुए आगे बढ़ना है। दोस्तों अब तक दो क्लासें हुई है, वो दो क्लासें आपको मिलेगी साइंस टॉपिक वाइज क्वेश्चन के अनुसार जो प्लेलिस्ट बनी हुई है उसके अंदर। समय के साथ एक एक क्लास अटेंड करते हुए जाइए, तभी जाकर मजा मिलेगा। और इन क्लासों की जो पीडीएफ है वो अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो Kuchaman Online Classes के नाम से टेलीग्राम बना हुआ है, उस टेलीग्राम पर पीडीएफ मिल जाएगी। और बाकी कंप्लीट जो नोट्स है तरीके से यहां पर हम टेलीग्राम पर आपको दे रहे हैं, लेकिन कंप्लीट जो साइंस है इसके क्वेश्चनों की पीडीएफ प्राप्त करनी है तो ऐप पर मिलेगी आपको। जैसे जैसे क्लासें होगी वैसे वैसे ऐप पर जो पीडीएफ है वो अपडेट करते रहेंगे। Kuchaman Online Classes ही ऐप है, ऐप से कर सकते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन है, विटामिन शब्द का प्रतिपादन किया, किसने किया? जल्दी से कमेंट करो। और सभी साथियों से एक भारी निवेदन मेरा रहेगा कि वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिए, अपने उन मित्रों के पास शेयर कर दीजिए जो साइंस की तैयारी में लगे हुए हैं या साइंस उनकी आवश्यकता है। और जो भी नए मित्र इस वीडियो के माध्यम से इस चैनल पर पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर ली। पहला क्वेश्चन, विटामिन शब्द का प्रतिपादन किसने किया था? बताओ जल्दी, किसने किया था? फंक ने। किसने किया था? फंक ने। देख लेना यहां से। नेक्स्ट, डू डुमोड ने विटामिन को नाम दिया था, क्या नाम दिया था बताइए? डू डुमोड ने विटामिन को क्या नाम दिया था? विटिल एमिनी। विटिल एमिनी, क्या सही है? नहीं, विटामिन नाम डू डुमोड ने ही दिया था दोस्तों। अगला क्वेश्चन, विटामिन ई के लिए सत्य बताइए। विटामिन ई के लिए सत्य, देखिए अगर अरे जो थोड़े बहुत भुंडे लगते हो ना वो विटामिन ई खाओ, सुंदरता लगेगा या सुंदरता बढ़ेगी आपकी। बांझपन रोधी है, यानी बांझपन का शिकार महिलाएं नहीं होती है। टोकोफेरोल, ये तीनों ही है, तो उपरोक्त सभी ऑप्शन डी सही रहेगा। अगला क्वेश्चन।
शरीर में कैल्शियम की कमी किस विटामिन की अनुपस्थिति के कारण होती है? शरीर में कैल्शियम की कमी किस विटामिन के कारण होती है? किसके कारण कैल्शियम की कमी होती है? विटामिन डी के कारण। किसके कारण? विटामिन डी के कारण दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पांच है, जिस व्यक्ति के मसूड़ों से रुधिर का स्राव हो उसे भोजन के साथ लेना चाहिए। कौन सा विटामिन लेना चाहिए? सिट्रस फल। कौन सा? सिट्रस फल दोस्तों, याद कर लेना। हम है राजस्थान वासी, फ्लोराइड युक्त पानी पीते हैं, मसूड़े खराब होते हैं, तो सिट्रस फल हमें लेना है। नेक्स्ट, रेटिनोल है। रेटिनल, रेटिनोल कौन सा विटामिन होता है? रेटिनोल विटामिन ए किसको कहते हैं? विटामिन ए को रेटिनोल कहा जाता है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सात है हमारा, विटामिन ए किसके लिए आवश्यक है? विटामिन ए की बात कर रहे हैं कि ये किसके लिए आवश्यक है? प्लेयर का नहीं, रोडोप्सिन के लिए। रोडोप्सिन के लिए विटामिन ए आवश्यक होता है। क्वेश्चन नंबर आठ, हड्डियों में होने वाला रोग रिकेट्स का कारण है। ये रिकेट्स रोग है ना, ये किस विटामिन की कमी के कारण फैलता है? रिकेट्स, रिकेट्स तो बच्चे कर देते हैं विटामिन सी और हो जाता है गलत। ये विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग है। रिकेट्स विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग है दोस्तों। समझ गए? तो एक एक क्वेश्चन आराम से देखिए, आगे बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नौ, एक नया खोजा गया विटामिन जो कैंसर के लिए उपयोगी है, कौन सा विटामिन है? एक नया विटामिन खोजा गया है और वो विटामिन है बी सत्रह, विटामिन बी सत्रह, विटामिन बी सत्रह नया खोजा गया विटामिन। अगला क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन युग्म जल में घुलनशील नहीं है? कौन से विटामिन है जो जल में घुलते ही नहीं है? कौन से? ये रही आपके टोकोफेरोल है और रेटिनोल है, ये दोनों विटामिन आपके जल में नहीं घुलते हैं, घुलनशील नहीं है जल के अंदर ये। समझ गए? क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से एक स्टीरोइड है। स्टीरोइड कौन सा है ये पूछा गया है। स्टीरोइड होता है विटामिन डी। कौन सा होता है? विटामिन डी क्या होता है? स्टीरोइड होता है दोस्तों। तो सी ऑप्शन यहां पे सही रहने वाला है। अगला क्वेश्चन है, विटामिन सी की कमी से होता है, विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है। विटामिन बी से बेरी बेरी। समझ गए? अगला क्वेश्चन, विटामिन बी टू का उपयोग को एंजाइम के रूप में होता है, का उपयोग एंजाइम के रूप में होता है, F M M, N A D, T P P या पी पी, बता दो। क्वेश्चन नंबर तेरह आपकी स्क्रीन पे है, एफ एम एन में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौदह, फोलिक एसिड तथा पेंटोथेनिक एसिड का संबंध है किससे? फोलिक एसिड तथा पेंटोथेनिक एसिड का संबंध किससे है, यह आपसे पूछा गया है। बता दीजिए जल्दी से किससे है संबंध इनका। क्वेश्चन नंबर चौदह है आपकी स्क्रीन पे, किससे है? विटामिन बी कॉम्प्लेक्स है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स है। डी ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चलो करो विचार आराम से। पहला है, विटामिन पोषकों का एक ऐसा वर्ग है जिनका मानव शरीर द्वारा जैव संश्लेषण नहीं किया जा सकता। विटामिन ए व डी को छोड़, ए व डी के द्वारा जैव संश्लेषण मानव शरीर करता है, बाकी का नहीं करता, तो पहला सही है। विटामिन ई व के जल में घुलनशील होते हैं, गलत। विटामिन बी व सी जल में घुलनशील होते हैं, गलत। सिर्फ पहला सही है, तो केवल एक यहाँ पे सत्य है, ऑप्शन ए यहाँ पे आपका सही रहेगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ूं, क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित में से असंगत बताना है। हमने देख भी लिखा है और आराम से हो भी जाएगा, आराम से बनाएंगे। बताओ, पहला विटामिन के, अरे बेरी बेरी तो बी से होता है ना, तो ये गलत है। विटामिन सी से स्कर्वी, विटामिन ए से रतौंधी, विटामिन डी से रिकेट्स, ये सही है। विटामिन के की कमी से होने वाला रोग, एक बार कमेंट बॉक्स है खाली, उसमें भर दो, देखते हैं। अब तक सोलह क्वेश्चन हुए हैं और अब तक भी जिस साथी ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, प्लीज एक बार लाइक कर दीजिए। चलिए एक छोटी सी जानकारी मेरे प्यारे सभी साथियों के लिए, जो भी भाई बहन मेरे साथ जुड़े हुए हैं, जो तैयारियां कर रहे हैं, उनके लिए एक महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट सूचना। वर्तमान में आप निम्न में से किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की अगर तैयारी कर रहे हैं तो सबसे पहले आप सभी भाइयों और बहनों को रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामनाएं। उसके अलावा बेरोजगार से छोड़कर रोजगार का जो बंधन है उसके साथ हमें बढ़ना है और उसके लिए नब्बे प्रतिशत तक की छूट सभी ऑनलाइन कोर्सेज पर चल रही है, वो भी सोलह से लेकर बाईस अगस्त दो हज़ार चौबीस तक। Download app now, Kuchaman online classes app and RPSC second grade, PTI भर्ती, लाइब्रेरियन भर्ती, रीट पात्रता भर्ती, सीईटी भर्ती, पशु परिचर भर्ती की तैयारी में अगर आप लगे हुए हैं तो आज ही ऐप को डाउनलोड करके इन कोर्सों में जुड़ जाइए। शायद इतना बड़ा ऑफर भविष्य में आपको देखने को मिले या ना।
चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह में, विटामिन ए का अधिक अंतर्ग्रहण अस्थि अवशोषण के अतिरिक्त एक रोग उत्पन्न करता है, वो रोग कौन सा है? वो रोग कौन सा है? वो है हाइपरकिरेटोसिस। हाइपरकिरेटोसिस। अगर विटामिन ए शरीर में अधिक है तो हाइपरकिरेटोसिस रोग आपको हो सकता है दोस्त। क्वेश्चन नंबर अठारह में देखिए, एक मनुष्य केवल दूध, अंडे तथा रोटी के भोजन पर रहता है, वह सामान्यतः रोगी होगा। दूध, अंडे और रोटी ही आप खा रहे हो तो आप किसके रोगी होंगे मेरे साथियों? किसके? स्कर्वी के। तो ये चीजें इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखना। नलिका में रक्त स्कंदन होने के लिए आवश्यक विटामिन है। नलिका के अंदर रक्त स्कंदन होने के लिए आवश्यक विटामिन कौन सा होता है? कौन सा होता है बता दो। विटामिन के। कौन सा होता है? विटामिन के होता है। तो बी ऑप्शन सही रहेगा। अगला, विटामिन के की आवश्यकता निम्न कार्य में रहती है। विटामिन के की आवश्यकता किसमें रहती है? देख लो यहां पे, प्रोथ्रोम्बिन के निर्माण में, प्रोथ्रोम्बिन के निर्माण के अंदर। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, विटामिन और रोग के निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा या कौन से सुमेलित है, वो ही आपको यहां पर बताना है। विटामिन ए क्या रिकेट्स होता है? होता है या नहीं होता बताओ? नहीं। Vitamin B one beriberi, vitamin C scurvy, तो दूसरा और तीसरा सही है यहाँ पे, ये और ये, तो आपका यहाँ पे ये रहा सही। कौन सा? बी ऑप्शन। कौन सा रहेगा? ऑप्शन बी है जो आपका यहाँ पे सही रहेगा। समझ गए? इंपॉर्टेंट, एक सेकंड साथियों, ऑप्शन बी यहाँ पे सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, दूध तथा डबल रोटी के भोजन पर निर्भर रहने वाले प्राणी में होने वाला रोग। दूध और डबल रोटी पर अगर आप निर्भर है तो कौन सा? स्कर्वी होगा आप में। कौन सा रोग होगा? स्कर्वी रोग होगा। एस्कोबिक एसिड की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? एस्कोबिक एसिड की कमी से कौन सा रोग? स्कर्वी रोग। कौन सा है? स्कर्वी रोग। नेक्स्ट, विटामिन ए का उत्कृष्ट स्रोत है। विटामिन ए का उत्कृष्ट स्रोत होता है गाजर। अरे एक सनी देओल की मूवी देखी होगी जिसमें वो गाजर ही गाजर खा रहे थे। मनुष्य के आहार में लंबी अवधि तक थायमिन की कमी से पैदा हो सकता है। मनुष्य के आहार में लंबी अवधि तक थायमिन की कमी से क्या पैदा हो सकता है? बेरी बेरी रोग। कौन सा? बेरी बेरी रोग। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, कैल्शियम की कमी के कारण रोग होता है। कैल्शियम की कमी के कारण कौन सा? रिकेट्स। कौन सा रोग होता है? रिकेट्स रोग होता है। अगला क्वेश्चन है, जनन तंत्र तथा जनन क्रिया से संबंधित है। जनन तंत्र तथा जनन क्रिया से संबंधित है कौन सा? जनन तंत्र से तो है जेड एन जिंक और जनन क्रिया से है विटामिन ई। तो ऑप्शन ए सही आपका रहने वाला है। मिलान कर दो मेरे साथियों, यह बहुत अच्छा क्वेश्चन आया है, इसका किसी का गलत होना भी नहीं चाहिए। तो चलिए देखते हैं, इसको करते हैं मिलान। सबसे पहले रतौंधी, रतौंधी होता है विटामिन ए से, स्कर्वी विटामिन सी से, रिकेट्स विटामिन डी से, रक्ताल्पता विटामिन बी बारह से। दो एक तीन चार, तो ये रहा मेरा ऑप्शन, ऑप्शन बी यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन 29, विटामिन सी का रासायनिक नाम बता दो। विटामिन सी और विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है एस्कोर्बिक अम्ल। क्या होता है? एस्कोर्बिक अम्ल दोस्तों, होता है या नहीं होता है? क्वेश्चन तीन, विटामिन बी टू का उपयोग होता है। बी टू क्या काम करता है? एटीपी के साथ सह एंजाइम के रूप में विटामिन बी टू काम करता है। अगला क्वेश्चन है, दांतों व हड्डियों में खनिज के जमाव से संबंधित है। दांतों और हड्डियों में खनिज का जमाव विटामिन डी की कमी से होता है, इसे विटामिन डी। अगला क्वेश्चन, प्रातःकालीन धूप से मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन उत्पन्न होता है? अरे सुबह सुबह धूप लेते हो तो कौन सा विटामिन मिलेगा? विटामिन डी मिलेगा। अगला क्वेश्चन, विटामिन डी की दैनिक आवश्यकता की मात्रा है, कितनी आवश्यकता होती है दैनिक? बताओ जल्दी से। 200 माइक्रोग्राम। कितनी? 200 माइक्रोग्राम आवश्यकता होती है। अगला क्वेश्चन, विटामिन एच की दैनिक आवश्यकता कितनी होती है? बताओ कितनी होती है? 10 माइक्रोग्राम। कितनी होती है? 10 माइक्रोग्राम। क्वेश्चन नंबर 35, विटामिन सी रोकता है, विटामिन सी स्कर्वी को। विटामिन सी प्रचुर मात्रा में है, स्कर्वी आपके नहीं होगी। अगला क्वेश्चन है, वह विटामिन जो रक्त का थक्का जमाने हेतु आवश्यक है, कौन सा विटामिन है जो रक्त का थक्का बनाता है? अरे कहीं पे लगती है, रक्त निकलता है, थोड़ी देर में थक्का बन जाता है। बहुत सारे उदाहरण हमने देखे जहां पर रक्त का थक्का नहीं बनता है, तो उनमें कौन से विटामिन की कमी होती है? विटामिन के की कमी होती है। किसकी होती है? के की कमी। अगला क्वेश्चन, नवीनतम ज्ञात विटामिन कौन सा है? रिपीट हुआ है क्वेश्चन। और नवीनतम ज्ञात विटामिन है बी सेवनटीन, बी सत्रह। अगला क्वेश्चन, विटामिन क्यू की खोज की थी, विटामिन क्यू की खोज किसने की थी? क्विक ने। अरे ये फेविक्विक नहीं है, ये क्विक नाम है। विटामिन क्यू की क्विक ने खोज की थी। अगला क्वेश्चन, कवासी ओरकार तथा मेरास्मस होते हैं। कवासी ओरकार तथा मेरास्मस होते हैं, क्या होते हैं? अभाव रोग व पीस, एक व दो, डी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 40, निम्नलिखित में एक विटामिन नहीं है। अरे कौन सा विटामिन नहीं है इनमें से?
एस्कॉर्बिक है, फोलिक है, लेकिन लैक्टिक अम्ल विटामिन नहीं होता। लैक्टिक अम्ल विटामिन नहीं होता है दोस्तों, समझे? लैक्टिक अम्ल विटामिन नहीं होता है। है। आगे देखिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन नंबर 41 है, रक्त क्षीणता का कारण है। छोटा सा क्वेश्चन है, उत्तर भी छोटा सा दे दो। रक्त क्षीणता देखिए लोह तत्व की कमी से भी होती है, विटामिन बी सिक्स की कमी से भी होती है, विटामिन बी बारह की कमी से भी होती है, तीनों है। तो मेरे साथियों ये डी वाला ऑप्शन है ना, उपरोक्त सभी, अरे इसको उपर्युक्त सभी भी लिखते हैं, लिखते हैं ना उपर्युक्त सभी। ये उपर्युक्त जो शब्द है ना ये तत्सम है, और ये उपरोक्त है ना ये तद्भव है। सर हिंदी पढ़ा रहे हो संस्कृत पढ़ा रहे हो, दोनों ही पढ़ लेते हैं साथ। अगला ले लो, सही जोड़े को मिलानिए, सही जोड़े को मिलाइए। चलो मिला दो एक बार, सही मिलाना है ये नहीं मजाक में गलती कर दो। पहला के, विटामिन के से रोग होता है, रक्त का थक्का नहीं जमता है, अभी अभी हमने देखा था। विटामिन डी से रिकेट्स होता है, दो बार देख लिया पहले ही। विटामिन बी से बेरी बेरी होता है, पहले ही बता दिया मैंने। और ए है तो आंधा हो जाओ ये वास्ते विटामिन ए को ध्यान रख जो। दो चार एक तीन, दो चार एक तीन, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, विटामिन बी का कार्य है, क्या कार्य है? विटामिन बी कोएंजाइम है एक, क्या है? कोएंजाइम। विटामिन बी क्या है? कोएंजाइम है। अगला क्वेश्चन देखो, एक स्वस्थ व्यक्ति को प्रतिदिन कितने विटामिन सी की आवश्यकता होती है? एक स्वस्थ व्यक्ति को कितने विटामिन की आवश्यकता होती है? साठ से सौ मिलीग्राम, ऑप्शन ए सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, बच्चों में रिकेट्स तथा बड़ों में ऑस्टियोमेलेशिया नामक रोग होते हैं। देखिए रिकेट्स भी डी से होता है, ऑस्टियो जो मेलासिया रोग है यह भी विटामिन डी की कमी से ही होता है। ये रही सी ऑप्शन, विटामिन डी की कमी से होने वाले ये दोनों ही रोग है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, प्रजनन के लिए आवश्यक विटामिन है। अरे प्रजनन के लिए आवश्यक विटामिन कौन सा होता है? विटामिन ई होता है। कौन सा होता है? Vitamin E. नेक्स्ट, कौन सा रोग निकोटिनिक अम्ल की कमी के कारण होता है? निकोटिनिक अम्ल की कमी के कारण पलेरगा होता है, पलेरगा, पेलार्गा, समझ गए? विटामिन याद रखना, पेलार्गा निकोटिनिक अम्ल की कमी के कारण होने वाला।
विटामिन जो घावों को भरने में सहायक होता है तथा बुढ़ापे की प्रक्रिया को धीमा करता है, कौन सा विटामिन है? वो विटामिन है सी। अरे जो जवान दीख बो चाहो न ते जका सगला विटामिन सी खाओ, बुढ़ा को लागो नया लागो। नेक्स्ट है, गाय का दूध हल्का पीला होता है, इसका कारण किसकी उपस्थिति है? गाय का दूध, गाय के दूध में केरोटीन पाया जाता है और केरोटीन के कारण यह हल्का पीला में दिखाई देता है। क्या देसा? पीला। अरे भैंस का दूध दिख जो एकदम धोलो दिखी, पण गाय को पीलोपन लिए हुए दिखे लो। क्वेश्चन पचास, एस्कॉर्बिक अम्ल होता है। एस्कॉर्बिक, एस्कॉर्बिक अम्ल एक विटामिन है। क्या है? विटामिन। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, यदि मनुष्य की आंत में के बैक्टीरिया नष्ट कर दिए जाए तो शरीर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? मनुष्य की आंत है, आंत में बैक्टीरिया, बैक्टीरिया जगह नष्ट कर दिया तो शरीर पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है? क्या पड़ेगा? ये रहा देखिए, विटामिन के व बी ट्वेल्व की घोर कमी मनुष्य के शरीर में हो जाएगी। पढ़ा क्या ऐसा क्वेश्चन पहले? एसएससी में आया हुआ है, इसमें एसएससी में आया हुआ है। हर एक क्वेश्चन वैसे तो आया हुआ है लेकिन इसकी बता रहा हूं। अगला ले लो क्वेश्चन, विटामिन सी का मुख्य स्रोत क्या है? ये स्रोत तो पूछे ही जाते बहुत है। सेब, सेब खाओ विटामिन सी ले आओ। अगला क्वेश्चन, विटामिन और इसके अभाव से उत्पन्न रोग का कौन सा जोड़ा सही है? जो जोड़ा सही है वही बताना है। Riboflavin, beriberi, thiacin, thiamine, xerophthalmic, niacin, pellagra. Question number 54, एक स्वस्थ मनुष्य को रोजाना कितने ग्राम विटामिन ई की आवश्यकता होती है? अरे विटामिन ई तो ज्यादा मत खाओ, तो 50 से 60 मिलीग्राम खा लो, एमजी खा लो। अगला क्वेश्चन, वह विटामिन जो गम करने पर नष्ट हो जाता। देखो दुख किसी को है ना, किसी भी प्रकार का कोई दुख है ना आपके मन में, गम है आपके मन में, तो उसे निकाल दो, वरना जो आपका विटामिन सी है ना ये अपने आप नष्ट हो रहा है। जब भी कोई गम होता है ना व्यक्ति में तो विटामिन सी उसमें अपने आप खत्म हो जाता है दोस्त। तो मेरे प्यारे मित्रों, भाइयों, ये थे हमारे विटामिन से जुड़े हुए क्वेश्चन, पचपन क्वेश्चन थे। आशा के अनुरूप आपने तो क्लास ले ली तो लाइक कर दो, और जिन साथियों ने क्लास लेने के बाद अपने मित्रों को अभी तक शेयर नहीं किया है, देखो सभी के पास शेयर करो। शेयर की भावना जब तक हमारे पास नहीं रहेगी, अगर हमारे पास एक रोटी है और हमारा दोस्त आ जाता है जो भूखा है तो उसे आधी रोटी खिला देनी चाहिए या पूरी रोटी खिला देनी चाहिए।
ये भावना हमारे यहाँ पर भी होनी चाहिए। किसी बालक के अगर पास साइंस के क्वेश्चनों की जरूरत है और आपके कारण वो पूरी हो रही है तो वो उस रोटी जितनी ही आपकी हेल्पता का काम करेगी। तो अधिक से अधिक लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना। और 90% डिस्काउंट ऑफर चल रहा है, जहां पर जाकर आप आज ही ज्वाइन कर सकते हैं Kuchaman Online Classes के ऑनलाइन कोर्स। दोस्त जय हिंद, जय भारत, मिलेंगे अगली क्लास के अंदर।